दोस्तों, इस दुनिया में धन कमाने के अनगिनत तरीके हैं, लेकिन हमारे समाज ने धन कमाने के जो मर्यादित तरीके बताए हैं वो तीन तरीके हैं। उनमें से पहला तरीका है नौकरी, दूसरा तरीका है इन्वेस्टमेंट और तीसरा तरीका है व्यापार। किसी कंपनी या सेठ को धनवान बनाने के लिए जो व्यक्ति जीवन भर कोल्हू के बैल की तरह काम करता रहता है उसे नौकरी कहते हैं। नौकरी शब्द एक तरह से नौकर शब्द से ही प्रचलन में आया है, यानी जब आप किसी के लिए नौकर की तरह काम करते हैं तो उसे नौकरी कहते हैं। इस तरीके से जो भी कमाई होती है उससे उस व्यक्ति का घर खर्च तो चल सकता है, लेकिन नौकरी करने वाला खुद कभी अमीर नहीं बन पाता है। अब बात करते हैं धन कमाने के दूसरे तरीके की, और वो है इन्वेस्टमेंट, यानी पैसों से पैसा कमाने का तरीका। इस तरीके में शेयर मार्केट, म्यूचुअल फंड और ब्याज पर उधारी देकर पैसों से पैसा कमाया जाता है। धन कमाने का ये तरीका भले ही आसान लगे, लेकिन इस तरीके से हमेशा पैसा डूबने की रिस्क बनी रहती है। कई बार तो इस तरीके से लाखों रुपयों से करोड़ों की कमाई हो जाती है, तो कई बार मूल रकम ही डूब जाती है। और अब बात करते हैं धन कमाने के तीसरे तरीके की, जो है व्यापार। व्यापार यानी बिजनेस। इस तीसरे तरीके से अमूमन लाभ ही होता है। एक पुरानी प्रचलित कहावत के हिसाब से उत्तम खेती, मध्यम व्यापार और नीच नौकरी, यानी खेती को धन कमाने का उत्तम तरीका बताया है, वहीं व्यापार को मध्यम और नौकरी को नीच यानी सबसे नीचे रखा गया है। क्योंकि यह कहावत बहुत पुरानी है और बदलते दौर में इस कहावत के मायने भी बदल गए हैं। हमारे बड़े बुजुर्गों ने जिस खेती को धन कमाने का उत्तम तरीका बताया था, वो आज के परिप्रेक्ष्य में खेती धन कमाने के सबसे नीचे वाले तरीके में चली गई है। खेती करने वाले किसान की हालत किसी से छुपी हुई नहीं है। किसानों की दुर्दशा इसका जीता जागता उदाहरण है। किसान जितना भी अन्न, साग सब्जियां व फल फ्रूट उगाता है, उसका प्रतिफल उसे उतना नहीं मिलता है जितना वो इन्हें उगाने में मेहनत करता है। जबकि खेती में बिचौलिए या दलाल बिना मेहनत के ही किसानों से ज़्यादा मुनाफा कमा लेते हैं। बिचौलिए या दलाली का काम भी एक तरह से व्यापार की ही श्रेणी में आता है। और जिस नौकरी को पुरानी कहावत के हिसाब से नीच नौकरी कहा गया था, वो आज के दौर में मध्यम स्तर पर आ गई है। नौकरी में न ही रिस्क है और न ही किसानों जैसी दुर्दशा। और जिस व्यापार को मध्यम बताया गया था, वो तरीका आज के दौर में सबसे ऊपर यानी उत्तम खेती की जगह उत्तम व्यापार हो गया। एक तरह से समय के साथ पुरानी कहावत भी पूरी तरह से बदल गई है, यानी धन कमाने का उत्तम तरीका नीच तरीके में बदल गया, मध्यम तरीका उत्तम तरीके में और नीच तरीका मध्यम तरीका हो गया। आज के इस वीडियो में हम धन कमाने के उत्तम तरीके यानी व्यापार के बारे में बात करेंगे। व्यापार धन कमाने का वो तरीका है जिसमें आप खुद ही अपने बॉस होते हैं और खुद के लिए ही कमाते हैं। आप पर किसी का अंकुश नहीं होता है, अपनी मर्जी के आप खुद ही मालिक होते हैं। इसलिए नई कहावत के हिसाब से उत्तम व्यापार, मध्यम नौकरी व नीच खेती होकर रह गई है।
इसी नई कहावत के हिसाब से उत्तम व्यापार को ध्यान में रखते हुए हम आज के इस वीडियो में व्यापार से धन कमाने के ज्योतिषीय योगों के बारे में जानेंगे। यानी व्यापार में सफलता के कौन-कौन से योग होते हैं जिनके चलते एक व्यक्ति रतन टाटा, मुकेश अम्बानी, गौतम अडानी, अज़ीम प्रेमजी, लक्ष्मी मित्तल, आदि गोदरेज, कुमार बिरला, दिलीप सांघवी, प्रकाश हिंदुजा और आनंद महिंद्रा जैसे सफल व्यापारी बनकर अरबों खरबों की अपनी बिजनेस एम्पायर खड़ी करने में सफल हो पाते हैं। मित्रों, ज्योतिष शास्त्र में कुंडली में सातवां घर व्यापार का और ग्रहों में बुध ग्रह को व्यापार का कारक ग्रह माना गया है। जिस किसी भी व्यक्ति की कुंडली में सातवां घर व बुध ग्रह मजबूत व शुभ स्थिति में होता है, ऐसा व्यक्ति सफल बिजनसमैन बनता है। तो आइए बिना देरी किए शुरुआत करते हैं उस पहले योग की जो कुंडली में मौजूद होने पर उस व्यक्ति को बहुत बड़ा व सफल बिजनसमैन बनाता है। और वो पहला योग है मेष लगन की कुंडली में तीसरे व सातवें घर के मालिक की युति इलेवेंथ हाउस में होगी तो ऐसा व्यक्ति व्यापार में बहुत तरक्की करता है। और जब भी तीसरे, सातवें व ग्यारहवें घर के मालिक की दशा आती है तब ऐसे व्यक्ति को व्यापार में करोड़ों का लाभ होता है। जैसा कि तीसरे घर का मालिक यानी पराक्रमेश, सातवें घर का मालिक सप्तमेश जो व्यापार का घर है, इन दोनों की युति ग्यारहवें घर में होती है जो लाभ व इनकम का घर है, तब उस व्यक्ति को इनकी दशाओं में व्यापार से अकूट धन दौलत की प्राप्ति होती है। इस योग वाला व्यक्ति लेखन, मुद्रण, छपाई, प्रिंटिंग, प्रिंट मीडिया में अपना खूब नाम कमाता है। इस समय आपकी स्क्रीन पर इसी योग को दिखाती हुई एक उदाहरण कुंडली प्रस्तुत है। यदि आपकी कुंडली में भी इसी तरह थर्ड एंड सेवन्थ हाउस का लोड इलेवेंथ हाउस में बैठे हों, भले ही आपका लग्न कोई भी हो, तब इस योग के चलते आप इस योग कारक ग्रह की दशाओं में बहुत बड़े बिजनसमैन बन सकते हैं और व्यापार के माध्यम से अकूट धन दौलत कमा सकते हैं। चलिए एक कदम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसी तरह के एक और योग की। इस दूसरे योग के अनुसार कर्क लग्न की कुंडली में धनेश व कर्मेश की युति किसी भी केंद्र में होगी तो ऐसा व्यक्ति अपने कर्म के बलबूते सफल व्यापारी बनता है। इस समय आप अपनी स्क्रीन पर जो उदाहरण कुंडली देख रहे हैं, इसमें धनेश सूर्य व कर्मेश गुरु बनते हैं। यदि सूर्य व गुरु की युति कुंडली के किसी भी केंद्र यानी फर्स्ट, फोर्थ, सेवंथ या टेंथ हाउस में होगी तो ऐसा व्यक्ति निश्चित रूप से सफल व्यापारी बनता है। यदि आपकी कुंडली में भी इस तरह का योग बन रहा है तो आप भी एक सफल व्यापारी बन सकते हैं, भले ही आपकी कुंडली किसी भी लग्न की क्यों न हो। यहाँ स्क्रीन पर आप जो कर्क लग्न की कुंडली देख रहे हैं वो उदाहरण कुंडली है। आप सभी दर्शकों को समझाने के लिए किसी न किसी लग्न की कुंडली तो लेनी ही होगी। आपकी कुंडली किसी भी लग्न की है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपको केवल इतना ही देखना है कि आपकी कुंडली के सेकंड हाउस व टेंथ हाउस का लोड कुंडली के केंद्र में एक साथ युति बनाकर बैठे होने चाहिए, तो ये योग आप पर भी समान रूप से लागू होगा। चलिए एक और योग की चर्चा कर लेते हैं और इस योग के अनुसार किसी भी लग्न की कुंडली में बुध व शुक्र की युति सेकेंड हाउस यानी धन स्थान या सेवंथ हाउस यानी व्यापार स्थान में हो तथा इस युति पर गुरु व चंद्रमा की दृष्टि पड़ रही हो तो ऐसा जातक बहुत बड़ा व्यापारी बनता है। बुध व शुक्र की युति व्यक्ति को बहुत बड़ा बिजनेसमैन बनाती है। बुध व्यापार का कारक ग्रह है तो शुक्र लक्ष्मी का कारक ग्रह है। जब इस युति पर गुरु व चंद्रमा की दृष्टि पड़ती है तो ऐसे व्यापारी की मार्केट में बहुत बड़ी पेट होती है। गुरु मान सम्मान व यश कीर्ति का कारक ग्रह है, जबकि चंद्रमा मन का। इनकी दृष्टि से ऐसे व्यापारी के प्रति मार्केट में हर किसी के मन में आदर व सम्मान के भाव होते हैं, जिससे उसकी गुडविल बनी रहती है। लोग व दूसरे व्यापारी उसकी इसी साख के चलते उसके एक फ़ोन कॉल पर करोड़ों का लेन देन पल भर में कर देते हैं। इस योग वाला व्यक्ति डेयरी उद्योग, petrol pump, bakery, cold drinks, प्रसाधन सामग्री जैसे क्षेत्रों में अपना नाम कमाता है। ऐसा व्यक्ति व्यापार से सुखी संपन्न होकर बेशुमार धन दौलत अर्जित करता है। उसके देश विदेश में अपने व्यवसाय के बहुत सारे आउटलेट्स होते हैं, जहां से उसे विदेशी मुद्रा में भी खूब कमाई होती है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एक और योग की। इस योग के अनुसार मिथुन लग्न की कुंडली में टेंथ हाउस का मालिक यानी दशमेश केंद्र या मूल त्रिकोण में होना चाहिए। इस समय आप स्क्रीन पर जो कुंडली देख रहे हैं वो मिथुन लग्न की है और इस कुंडली में दशमेश गुरु यानी बृहस्पति बनते हैं। यदि दशमेश कुंडली के केंद्र यानी फर्स्ट, फोर्थ, सेवंथ या टेंथ हाउस में या फिर मूल त्रिकोण यानी फिफ्थ या नाइन्थ हाउस में बैठे होंगे तो ऐसा व्यक्ति वित्त व बैंकिंग के क्षेत्र में बहुत बड़ा व्यवसायी बनता है। उसे सरकारी टेंडर व सरकार के कामों से बहुत फायदा होता है। ऐसे व्यक्ति की बाजार में बहुत बड़ी इमेज होती है। चलिए फटाफट एक और योग की चर्चा कर लेते हैं। किसी भी लग्न की कुंडली के टेंथ हाउस में शनि मंगल एक साथ विराजमान हो और उस पर गुरु यानी बृहस्पति की दृष्टि पड़ रही हो तो इस योग के कारण व्यक्ति सफल व्यापारी बनता है। यदि कुंडली में सेकेंड हाउस, फोर्थ हाउस या सिक्स्थ हाउस में गुरु विराजमान है और टेंथ हाउस में शनि मंगल की युति बन रही है तो बृहस्पति की पांचवी, सातवीं व नौवीं दृष्टि शनि मंगल की युति पर पड़ेगी, जिससे योग फलीभूत हो जाता है। ऐसा व्यापारी मेडिकल, फार्मेसी, केमिकल और तंबाकू के क्षेत्र में सफल व्यापार करके करोड़ों की कमाई करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और ऐसे ही एक और योग की चर्चा कर लेते हैं। इस योग के हिसाब से कुंडली कन्या लग्न की ले रहे हैं, वैसे लग्न कोई भी हो सकता है। इस कन्या लग्न की उदाहरण कुंडली के हिसाब से सातवें घर का मालिक बृहस्पति बनते हैं। यदि यही बृहस्पति सातवें घर या लग्न में विराजमान होंगे तो सातवां घर व सप्तमेश दोनों ही बलवान और शुभ होगा। चूंकि सातवां घर व्यापार का होता है, ऐसी सूरत में सातवां घर व सातवें घर का मालिक सप्तमेश दोनों ही बलवान होने पर व्यक्ति बहुत बड़ा व्यापारी बनता है। सप्तमेश गुरु होंगे तो ऐसा व्यक्ति फाइनेंस के सेक्टर में बड़ा व्यापारी बनेगा। यदि कुंडली मेष लगन की हुई तो सप्तमेश शुक्र होंगे और सप्तमेश बलवान होने पर ऐसा व्यक्ति हीरे मोती के बड़े बिजनेसमैन बनेंगे।
ऐसे ही अलग अलग लग्न कुंडलियों के मामले में जो भी सप्तमेश बनते हैं, यदि उन सभी स्थितियों में यानी उन सभी लग्नों में जो भी सप्तमेश बनेंगे और यदि वो सप्तमेश बलवान और शुभ होंगे तो सप्तमेश के कारकत्व के हिसाब से व्यक्ति उस क्षेत्र में, उस व्यापार में महारत हासिल करेगा, ऐसा हमें समझना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और ऐसे ही एक और योग की चर्चा कर लेते हैं। इस योग के अनुसार मीन लग्न या मिथुन लग्न की कुंडली में शुक्र मीन राशि में होने पर शुक्र उच्च के होते हैं। मीन लग्न की कुंडली में शुक्र लग्न में होंगे तो शुक्र उच्च के होकर सातवें घर को देखेंगे जो व्यापार का घर है। और कुंडली मिथुन लग्न की होने पर टेंथ हाउस में शुक्र होने पर शुक्र उच्च के होंगे, जिससे कर्म स्थान बलवान होगा और ऐसा व्यक्ति अपने कर्म के बलबूते बहुत बड़ा बिजनेसमैन बनता है। ऐसा व्यक्ति कपास की खेती, कपास का व्यापार, कॉस्मेटिक, फिल्म इंडस्ट्री, गीत संगीत, हीरा व दूध दही की डेयरी के क्षेत्र में बहुत बड़ा व्यापारी बनता है। ऐसे व्यापारी को धन दौलत के साथ साथ समाज से अपार मान सम्मान व यश कीर्ति और वैभव की प्राप्ति होती है। ऐसा योग किसी भी लग्न की कुंडली में हो सकता है। अगर आपके कुंडली में भी सातवां घर व सातवें घर के मालिक यानी सप्तमेश की स्थिति बहुत ही मजबूत है तो यकीन मानिए आप भी बहुत बड़े बिजनेसमैन बन सकते हैं। एक बहुत बड़े और सफल बिजनेसमैन की पहली शर्त यही है कि आपकी कुंडली में सेवन्थ हाउस व सेवन्थ हाउस के लॉर्ड की स्थिति मजबूत होनी चाहिए। बाकी के दूसरे योग और होंगे तो सोने पर सुहागा वाली बात होगी। चलिए अब आखिरी योग की तरफ बढ़ते हैं और वो योग है किसी भी लग्न की कुंडली में सेवन्थ और टेंथ हाउस के लॉर्ड का राशि परिवर्तन हो रहा हो, यानी सेवन्थ हाउस का लॉर्ड टेंथ हाउस में बैठा हो तथा टेंथ हाउस का लॉर्ड सेवन्थ हाउस में बैठा हो, तो इस योग वाला जातक भी एक सफल व्यापारी बनता है। उदाहरण के लिए हम यहाँ वृषभ लग्न की कुंडली ले रहे हैं, तब सप्तम स्थान का मालिक सप्तमेश मंगल होंगे जो टेंथ हाउस में शनि की राशि में मौजूद हों और टेंथ हाउस का लॉर्ड यानी दसवें जो यहाँ पर शनि होंगे वो सप्तम स्थान में मंगल की वृश्चिक राशि में मौजूद हों, तो सप्तमेश व दसमेश का राशि परिवर्तन का ये योग भी व्यक्ति को सफल व्यापारी बनाता है। ये एक तरह का राजयोग भी होता है जिसे राशि परिवर्तन राजयोग बोलते हैं। ऐसा किसी भी लग्न की कुंडली के साथ हो सकता है। इस योग के कारण जातक व्यापार जगत में अकूट धन दौलत कमाता है। इस उदाहरण कुंडली के हिसाब से ऐसा व्यक्ति लोहा, इस्पात, फैब्रिकेशन, जमीन जायदाद, निर्माण व इससे जुड़े कामों में प्रसिद्ध व्यापारी बनता है। तो दोस्तों, ये थे सफल व्यापारी बनने के कुछ ज्योतिषीय योग। आशा है आप सभी दर्शकों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक व शेयर करना नहीं भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज के लिए बस इतना ही। अपने दोस्त AstroDSRathore को इजाज़त दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी किसी रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।